सर, आज से कई साल पहले एक मूवी आई थी पीपली लाइव उसका एक गाना था सर, सखी सैयां तो खूब ही कमात है, महंगाई डायन खाय जात है आज इस गाने के लिरिक्स सार्थक होते नजर आ रहे हैं सर मैं पंजाब सूबे से आता हूँ, एक खेती प्रधान सूबा है सर और पंजाब का किसान, देश का किसान, महंगाई की डबल मार जेल रहा है एक मार किसान की as a producer और दूसरी मार किसान की as a consumer food production की cost पिछले एक साल में सर करीब करीब 21 प्रतिशब बढ़ी है यानि कि किसान की cost बढ़ गई, food production की लेकिन उसकी आये, जिसका वादा था कि MSP दुगनी करेंगे, आये बढ़ाएंगे वो उस rate पे नहीं बढ़ी जिसके चलते आज देश का किसान as a producer दूसर महंगाई के बोज चले दपता जा रहा है, दूसरा देश का किसान as a consumer भी सर क्योंकि मैं पंजाब से आता हूँ, आज कहीं बाजार में कुछ भी खरीदने जाता है, तो महंगाई की मार झेलता है और मैं बताओं आपको सर, ये शायद आजाद भारत के इतियास में पहली बार हो रहा है, जब भारत देश की rural inflation, भारत देश की urban inflation से जादा है, यानि की शहरों में रहना सस्ता है, गाउं में रहने के मुकाबले, और आप जानते हैं ये देश, ये देश वो देश है सर, जह कानून है, जो बिना कानून के सरकार हम लोगों पे टैक्स लगाती है, ये वो माना जाता है, और सर, जैसे रावन के दस सर थे, भारत की महंगाई के साथ सर हैं, मैं साथों के साथों पर आधा-धा मिनिट बोलना चाहूँगा, आप जितना टाइम देदें सर, पहला है, उर पागत बढ़ाने वाली महंगाई, यानि कि कोश्पूल इंफलेशन, चौथ-पांचवा है सर, बढ़ती महंगाई, घड़ती कमाई, यानि कि हमारी आमदनी उस दर पे नहीं बढ़ रही, जिस दर पे भारत की महंगाई बढ़ रही है, छटा पॉइंट गिरता हुआ से जादा है, और जिसके चलते, आज कोईले की बात हो, पेट्रोल की बात हो, सारा बोज, कैस्केडिंग इंपैक्ट के तहे, देश के आम आदमी पर डाला जा रहा है, मैं बताना चाहूंगा सर, कि जब भारती जंता पार्टी की 26 मही 2014 में सरकार बनी थी, तब अंतर रास्त में कच्छा तेल 108 डॉलर पर बिकता था सर, प्रती बैरल, वो 20 अपरेल 2020 को 108 डॉलर प्रती बैरल से घटकर 1 डॉलर पर आ गया, इतना घट गया, लेकिन सर, उसका जो फाइदा था, लाब था, वो देश के गरीब आदमी को नहीं सौपा गया, और मेरे सवाल के जवाब में सदन में मुझे जवाब दिया गया सर, कि 2016 से लेकर 2022 के बीच में सरकार ने 16 लाख करोड रुपे कमाए हैं, एक्साइस जूटी बढ़ा बढ़ा कर, बढ़ा बढ़ा कर, पेट्रोल पर 78 बार और डीजल पर 76 बार एक्साइस जूटी बढ़ा ही है सर, इस सरकार, सर, GST जिसे गरीब शोशन टाक्स की नाम से भी आज इस देश में जाना जाता है, ये टाक्स सरकार क्यों नहीं कम करेगी, क्योंकि सर, जैसे जैसे महंगाई बढ़ती है, वैसे वैसे, GST की कलेक्शन सरकार की बढ़ती है, अगर कोई चीज आज 100 रुपे की बिक्ती थी, वो 1.500 रुप और गरीब करने की कोशिश करी, लेकिन मैं जिस धर्ती से आता हूँ सर, पंजाब से, वहाँ पर सर, अमरित सर, गुरुओं की नगरी माना जाता है, पवित्र धर्ती माना जाता है, वहाँ पर सर, जितने भी सराय हैं, जितने भी अकॉमेडेशन सेंटर्स हैं, उन पर भी GST ये लगाकर आज औरंजेब के जजिया टैक्स वापिस लाने का काम बाजपा की सरकार ने किया है, जब भारती जनता पार्टी के सदसे विपक्ष में थे, तो वो का करते थे कि जब रुपिया गिरता है, तो भारत की साख गिरती है, आज रुपिया 180 के पार हो गया है, सर, पुरानी सरकारों ने रुपिया को सीनियर सिटिजन बनाया था, करेंट सरकार ने 80 पार करके उसे मार्दर्शक मंडल में पहुंचा दिया है, जब रहे जो,